कोल काता शहर में दिगंबर जयन समाज की अनेक संस्थाएं हैं जो नी स्वार्थ भाव से समाज की सेवा करती है पर एक ऐसी संस्था है जो पिछले 89 साल से ना केवल जन साधरन बलकि सादू संतों की सेवा भी करती है और उस संस्था का नाम है श्री दिगंबर जयन दातत्व और शधाले चित पुरिस्थित जयन भवन में संचारित इस संस्था के कारले तथा चिकिस्था केंद्र का नवीनी करण हुआ जिसका उधगाटन 15 अगस्त 2022 को हुआ साल 1933 में दिगंबर जयन समाज के साथ समाज सेवियों ने इस संस्था की निव रखी साहु श्री शांदी प्रशाद जयन, श्री मिश्री लाल जी जयन काला, श्री गजराज जी गंगवाल, श्री नागर मल जी जयन, श्री रतन लाल जी जांजरी, श्री नंद लाल जी सराओगी और श्री नथ मल जी सेठी के अथक प्रयाज से इस संस्था की शिर्वात हुई जो आज 89 साल के बाद भी अनवरत लोगों को सिवाय दे रही है यह संस्था जहां आयुर्वेटिक पदिती के द्वारा इलाज करती है वही होमेपैतिक पदिती के द्वारा भी इलाज किया जाता है साथ ही साथ यहां पर हड़ी से सम्मंदित बिमारियों का भी इलाज होता है और एक फीजियो थेरपी केंद्र भी है संस्था के नवीनी करण की उपलक्ष में 15 अगस्त 2022 को एक भव्य कारेकरम आयोजित किया गया जिसमें मुख्य अधिती के रूप में स्थानिय विधायक श्री विवेग गुपता मौजूद थे जंडो तोलन के परशाथ कारेकरम की शुरुवात हुई सर्वर प्रथम भगवान के सामने दीप प्रजलित किया गया फिर मंगला चरण हुआ इस भव्यव कारेकरम में मुख्य वक्ता के रूप में प्रसिद समाज सेवी श्री रमेश जी सरावगी मौजूद थे आज भी गौवर्मेंट ऑफ इंडिया के वेब साइट पर आल्टरनेट मेडिसिन के रूप में इसको कह रहे हैं इस भव्य कारेकरम के द्वारा संस्था के नवीनी करण में आर्थिक सयोग देने वाले वेक्तियों को सम्मानित किया गया 37 संस्था को अपनी सिवाई देने वाले लोगों को भी सम्मानित किया गया इस गरीमा मैं पूर्ण वकारेकरम में काफी बड़ी संख्या में समाज किमाईला और पुरुषों ने भाग लिया भारी बरसात होने के बावजूद भी सभागार खचा खच भरा हुआ था और भीड होना तो लाजमी था क्योंकि एक परुपकारिक संस्था के 89 साल पूरे जो हुए थे एक तरफ जहां चैरिटी से चलने वाली संस्थाई काफी परिशानियों का सामना करती है वही श्री दिगंबर जहन दातत्व और श्रधाले पिछले 89 साल से सादू संत और आम जनों की इनने शुल्क सेवा कर रहा है कारेकरम की पस्चात भव्यन नवीनी करित केंद्र का उद्खाटन कोलकता के प्रसिद समाज से वीशे निर्मल जी पुश्वाजी बिंदाय का कहा तो हुआ संस्था के महा सचर्वष्टर भागचन जी काला जे के मसाले के अतक्रयाज से एवं अध्यक्ष्ष्री राशकुमार जी सेठी और अन्य कई सदवस्यों के सयोग से संस्था का नव निर्मित और बर्तमान स्वरूप आज समाज के सामने है जिसका लाब जन साधरन के साथ साथ साधू संतों को भी मिलता रहेगा मुझे खुशी है कि समाज के गड़ी सभी गड़माने व्यक्ति आज इस कारिकर में उपस्तित रहे नवासी साल पहले एक छोटा सा पोधा लगाया था और आज ये अपने दो ब्रांच के माध्यम से एक स्री दिगंबर जेन भवन और एक बैसाक श्ट्रीट बड़े मंदर के बगल में दो साखाउं से अपने निसूलक सेवाएं परदान कर रहा है अभी हमारे महामंत्री स्री भाक्चन जी साब काला जी ने ओजडाने के बारे में कुछ पताए अब मैं अजएक श्री राजक्माजी स्यटी साथ से निमेजन करूँगा कि ओजडाने के कुछ हम सब को जनाए और समाज को भी अउगत कराए अभी जो ये नवीनी करण हुआ है इस नवीनी करण के सुत्रधार हमारे महामंत्री स्री भाक्षन जी काला की ही ये योजना थी समाज के 23 दान दातारों ने इसमें सेयोग दिया और इस कारी को पुरा करने में अमें धाई ब्रस से ज्यादा समय लगा और हमारे सुनील जी पहाड़िया निर्मल कुमार जी पाटनी यो अन्यकारिकार्णी के सदेश्यों ने हमारे सुबोज जी पाटनी जो हमारे मास्तरला की जो उजदाला है उसका सारा कारिभार देखते है उन्होंने पूर्ण रूप से सयोग दिया जिससे ये जो उजदाला ह आज नवीदी करण होकर के जंता की सेवा के लिए सपूर्द किया गया आज हमारे देश में पचतिवा साधीनाता दिवस मनाया जा रहा इस उप्रक्षमें जेहन समाज की तरफ से आज दिगंबा जेहन भावन में जा दातर बोसुदर लाई का नवीदी करण हमारे पिये निर्मल जी पुस्वा बिनाय के दवारा उपनिंग हुआ मैं पुरी जेहन समाज की तरफ से उनको धन्य बाद देता हूँ हमारे पेसिडेंट राज कुमार जी सेटी सेकर्टी भाग्चन जी काला और भी जो भी हमारे कमेटे के सदे से है कौसाद्या के निर्मल जी पाटनी है सागर जेन है सुलिन जेन पारिया उनको धन्य बाद देता हूँ इस केंद्र के बर्तुमान स्वरूप को देखकर लगता है कि आगे आने वाले समय में संस्था के द्वारा अच्छी सेवाई लगतारां जनों को मिलती रहेगी जिससे उनकी जिन्दगी बन जाएगी बहाद जिन्दगी झाले समय में स्वरूप को देखकर लगता है